में हम देखेंगे किड्नी डायलेसिस और किड्नी डायलेसिस मेशीन के बारे में अगर जो गुर्दों की सफाई का मेशीन या फिर किड्नी डायलेसिस मेशीन किसी गुर्दे को तब्दील नहीं कर सकती लेकिन ये गुर्दे के ट्रांस्प्रांट होने तक मरीज के जिन्दे रहने का जरीया जरूर पैदा कर देती है जब कोई गुर्दा फेल हो जाए तो दो किसम के इलाज दस्तियाब होते है ज्यादा तर लोगों ने होमेड आरेसिस ही कराते है ये वो कराते है डॉक्टर मरीज के खून की वरीदों की वरीदों में हासिल करने के साथ आगास करता है वरीदों से यहाँ पे मेरा मतलब है वेंस ये काम टांग या बालो के कभी कभी गर्दन में खफीफ सी सरजरी के जरीए किया जा सकता है जिन में लगाए जाने वाली शगाफ के अंगर दो सुईयां डाली जाती है एक वरीद मतलब वें और दूसरी शारयां मतलब आर्टरी के तरफ तब खुन साफ होने के लिए डायलैसिस मशीन में दाखिल होता है मशीन के दो हिससे होते हैं एक हिससर डायलैसिस नामी मवाद और दूसरा खुन के लिए इन दोने हिस्सों के दर्मियान एक बारीक सी जाली या च्छनी लगी होती है जिसका काम होता है फिल्टर करना जब खून जिली के एक तरफ और डायलाइजेट दूसरी तरफ से गुजरता है खून मेंसे फाजल माद्दे के ज़रा च्छन जाते हैं और डायलाइजेट इन्हें धोर डालता है डायलाइजेट एक फ्लूइड होता है और डायलाइजेट इन्हें धोर डालता है च्छनी मेंसे ना गुजरने वाले सेल वापस खून में शामिल हो जाता है याद रहे कि छन्नी के सुराख खुर्द भी नहीं होते हैं मतलब यह माइक्रोइसकोपिक होता है और माइक्रोइसकोप सही नज़र आते हैं आम आख से दिखाई नहीं देते हैं दूसरा कम आम तरीका पेरिटोनियल डायलेसिस है जिसमें मरीज की अपनी पेरिटोनियल जली को बतौर फिल्टर इस्तमाल किया जाता है पेरिटोनियल जली पेट के अंदूरीनी तरफ होती है डायलेसिस मशीन की खुर्दीनी जली के तरह ये भी च्छनने का काम दे सकती है इसके सिवा इसके सुराखों में से फाजिल जलात तो गुजर जाते हैं लेकिन खुन के बड़े सैल नहीं गुजर पाते हैं सबसे पहरे सरजुरी के जरी एक प्लास्टिक ट्यूब पेट के अंदूर डाली जाती है तो इसकी अलाइशें जली में से गुजड़ कर डाइलाइजेड में शामिल हो जाती है 3 या 4 गंटे बार डाइलाइजेड को निकाल कर इसकी दचाता माया डाले जाता है इस अमल में नजव घंटा लगता है और इसे रोज़ाना 4-5 मर्दावा दोहराया जाता है